नमस्कार, Fino लर्निंग जोन में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे आप Fino Sahyog के माध्यम से रिक्वेस्ट या कंप्लेंट अपने एंड से, मतलब अपने द्वारा रेज कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग स्क्रीनशॉट के माध्यम से देखते हैं। तो अभी तक क्या होता था Merchant बंधुओं कि आपको जब भी कोई कंप्लेंट या रिक्वेस्ट रेज करनी होती थी तो आपको Merchant हेल्प डेस्क या आपको अपने नियरेस्ट ऑफिस Fino की मदद लेनी पड़ती थी। अब Fino Sahyog के ऑप्शन के माध्यम से आप अपने द्वारा ही आप अपनी रिक्वेस्ट या कंप्लेंट रेज कर सकते हैं। इसके साथ साथ ही आप अपना जो भी रिक्वेस्ट करेंगे, कंप्लेंट या जो भी आप रेज करेंगे, तो आपकी उसका करंट स्टेटस और रिजोल्यूशन स्टेटस दोनों देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग स्क्रीनशॉट के माध्यम से देखते हैं कि कैसे Fino Sahyog के माध्यम से आप अपनी रिक्वेस्ट या कंप्लेंट रेज कर सकते हैं। तो चलिए, self service do it yourself, जैसा आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, तो हम आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आपको लॉगिन करना है अपने Merchant पोर्टल पे। इसके बाद लेफ्ट हैंड साइड पे आप देखते हैं चार लाइनें हैं, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और सर्विस रिक्वेस्ट जो भी हमारी सर्विस होती है उसका जो लिस्ट खुलता है उसमें Fino Sahyog पे क्लिक करना है। Fino Sahyog पे क्लिक करने के बाद आपके स्क्रीन पे ये दिखता है Fino Sahyog, इस पे क्लिक करेंगे। Fino Sahyog पे क्लिक करने के बाद आपको ये रीडायरेक्ट करेगा नेक्स्ट वेब पेज पे। इस पेज पे हम आएंगे, यहाँ पे देखिए आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे हैं, इसमें हम Merchant Sahyog पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके पास ये पेज खुल के आएगा जिसमें आप देखेंगे कि आपको खूब सारी कैटेगरीज दिख रही हैं इशू की। इसमें आपका जो भी इशू है आप उसको सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे हम डिवाइस रिलेटेड इशू का एग्जाम्पल देखते हैं। तो डिवाइस रिलेटेड इशू पे क्लिक किया हमने। क्लिक करने के बाद आपका इसका सब कैटेगरी आ रही है कि इशू का जो आपका डिवाइस रिलेटेड इशू था उसमें सब कैटेगरी में कौन से कैटेगरी में आपका आता है, monthly rental charges, battery issues, technical error, code issue. तो इस तरह से आप सारे ये जो सब कैटेगरीज है इनमें हमने टेक्निकल एरर को सेलेक्ट कर लिया। टेक्निकल एरर को सेलेक्ट करने के बाद अब आपका नेक्स्ट पेज ये खुल के आ रहा है। तो यहाँ पे आप सबसे पहले नेम ऑफ डिवाइस को सेलेक्ट करना है कि आपके कौन से डिवाइस में एरर आ रहा है। इसके बाद एरर जो आ रहा है उसका आपको अटैचमेंट भी करना है। यहाँ पे अपने फाइल को अटैच करना है, जो भी आपका स्क्रीनशॉट है उसको यहाँ पे अटैच कर देंगे। इसके बाद हम देख रहे हैं कि डिस्क्रिप्शन यहाँ पे आपको प्रॉपरली मेंशन करना है कि डिवाइस में आपके क्या इशू आ रहा है, कब से आ रहा है। इसको करने के बाद आप सबमिट कर देंगे। जैसे ही आप यहाँ पे सबमिट कर देंगे तो आपका जो भी कंप्लेंट या रिक्वेस्ट नंबर है वो यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। तो देखिए आपके स्क्रीन पे ये कंप्लेंट इशू जो भी आपका रिक्वेस्ट था उसका नंबर रेज हो गया है। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि हमारा जो भी रिक्वेस्ट या हमारी कंप्लेन है उसको देखने के लिए राइट हैंड में टॉप पे जो ब्लू कलर का आप इस निशान देख रहे हैं, सिंबल देख रहे हैं माई टिकट का, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे हम देखिए न्यू, असाइन और क्लोज तीन ऑप्शन आ रहे हैं, तो हमने असाइन पे क्लिक किया। असाइन पे क्लिक करने के बाद मेरा टिकट नंबर के माध्यम से हमने देखा कि हमारा स्टेटस क्या आ रहा है। तो जैसे मैंने टिकट नंबर डाला और देखा करंट स्टेटस, असाइन पे क्लिक किया, तो यहाँ पे जैसे ही मैंने क्लिक किया तो मेरे को यहाँ पे करंट स्टेटस कि भैया जो भी रिजॉल्वर है उसका कमेंट हम यहाँ पे देख सकते हैं कि उन्होंने रिजॉल्व डाल दिया है और डिवाइस मेरा वर्किंग फाइन वर्किंग कर रहा है, बट मेरा अभी तक जो भी इशू था वो अभी रिजॉल्व नहीं हुआ है, उसका समाधान नहीं हुआ है और उन्होंने क्लोज भी कर दिया है। तो मैं यहाँ पे इसको रीओपन भी कर सकता हूँ। तो देखिए आपके राइट हैंड में रीओपन का भी ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे हम रीओपन कर सकते हैं। तो देखा कितनी आसानी से अब आप अपने माध्यम से ही अपना जो भी रिक्वेस्ट या कंप्लेंट है वो रेज कर सकते हैं Merchant पोर्टल से ही। मुझे आशा है कि Fino Sahyog का ये वीडियो देखने के बाद आप अब अपने माध्यम से कर सकते हैं। धन्यवाद।